नमस्कार दोस्तों जैसी क्रश्न कैसे हैं आप सब उमिद करती हूं खुश होंगे सुखी होंगे संपन होंगे दोस्तों अभी कुछ दिनों से हमारे कोई एक सब्स्राइबर हैं जो बार बार कमेंट कर रहे हैं कि मुझे मैडम ये नमबर बहुत ज्यादा दिखाई दे रहा ह है यह नमबर बहुत ज्यादा दिखाई दे रहा है नमबर है 786 जो मुझे बार-बार दिखाई देता है कई बार ऐसा होता है लाइफ में दोस्तों कई नमबर आपको सपने में या फिर सब्सक्राइब आप कोई रोड पर जा रहे हैं कोई गाड़ी आगे आगे जा रही उस दोस्तों मैंने पहले भी वीडियो अप्रूड कर रखें कि यदि ये नंबर्स आपको दिखाई देते हैं तो इसका क्या रिजल्ट आता है आपकी लाइफ में बहुत ही बढ़िया मढ़िया वीडियो जे यदि आपको कोई भी ऐसा नंबर दिखाई देता है तो आप प्लीस चैनल पर जरूर जाए और वीडियो को जरूर देखें जिसे मैंने उस नंबरों के बारे में बहुत अच्छे से बहुत डीटेल में समझाया हुआ है कि नंबरों को देखने से क्या होता है ठीक है दोस्तों 786 नंबर यदि आपको बार-बार दिखाई दे रहा है समझ ही आपका बहुत अच्छा समय आने वाला है कुछ लोगोंने 786 नंबर को किसी पार्टीकुलर धर्म के साथ जोड़ दिया है कि 786 नंबर है मतलब इसी धर्म के लोग इसको बोल सकते हैं इस नंबर के साथ सिरक इसी धर्म के लोग जुड़े हुए हैं दोस्तों जो नंबर से जो निम्रोलोजी है, इसके साथ पूरी दुनिया पूरा विश्व जुड़ा हुआ है, हर व्यक्ति के हर जीव की लाइप से नमबर जुड़े हुए हैं, क्योंकि हर जीव किसी न किसी ग्रह से जुड़ा हुआ है, हर ग्रह का कोई न कोई नमबर है, हर देवी देवता उस नम इस जुड़ा होता है जैसे कि गुरू गुरू का तीन का जो आगधों सब्सक्राइब तो यूँ आप समझ सकते हैं कि भगवान स्री हरी का कोई अंख है तो आप तीन का कह सकते हैं भगवान शिव जी का तो दो कांख क्योंकि भगवान शिव की पुजा सोंगवार को होती है और चंद्रका जो अंखे वो दो कांखे और इसके सिवाई विठेरो ऐसी चीजे है जो आपके भी देवी देवताओं को इन अंकों के साथ जोड़ देती है अंकों की दुनिया किसी भी धर्म से जुड़ी नहीं है और वैसे भी दोस्तों पूरे विश्व में एक ही सकती है जो सभी के उपर अपना राज कर रही है एक मात्रो वही चीज है जिसका इस दुनिया में जिसके निड़े चल रहे है हर व्यक्ति जिस धर्म में जन्म लिया है बच्चे को बच्पन से बता जाता कि हमारा ये धर्म हम हिंदू है तो हमें इस टाइप से हमारी रिचोल्स को करना है हमारी ये देव है यदि हम क्रिश्चन है तो हमारी ये देव है देव चाहे कोई भ्योग किसी का भी भागवान किसी को गलत सला नहीं देता है कि आप किसी की निंदा करो, किसी का कतल करो, किसी के घर में चोरी करो, जुट बोलो, हर व्यक्ति का धर्म अच्छी सला देता है, नाम चाहिए आप अपने भागवान का कोई विदे दे, कोई कृष्ण जी में मानता है, कोई राम जी में मानता है, कोई शिव जी में मानता है, और जो 766 का अंक हैं दोस्तों, ये बोहती सुध, बोहती पवित्र अंक है, ये माता लक्षमी से जुड़ा है, ये मा शारदा से जुड़ा है, ये गणपती जी से जुड़ा हुआ है। कोई भी सुभ कारे की आप शुरुवात करते हैं तीन बार आप इस अंक को बोले आपको इस काम में अच्छी खासी सपलता देखने के लिए मिलेगी यदि आपके पास कोई नोट है जिसमें लास्ट वाला अंक 786 का है तो उस पर थोड़ी सी हल्दी लगा करके हल्दी दोस्तों बहुती सुभ सगुन माना जाता है हल्दी लगा दे और उस नोट को अपने पर्स में रख दे ये नोट हमेशा पैसे खीचती रहती है आपके घर में धन का आविर भाव होता है यदि आप गाड़ी ले रहे हैं मकान ले रहे हैं और उसका भी नमबर 786 है तो आपके लिए लग्की ही साबित होता है क्योंकि ये अंक ही अपने आप में संपूर अंक है और इस अंक को दोस्तों यदि आप टोटल इसको प्लस करेंगे तो इसका जो अंक आता है तीन का मुलांक आता है तीन का मुलांक है वो भगवान विष्णू का भगवान नारायन का आंक है जो ये पूरी दुनिया को चला रहे हैं जो संचालन की सक्ती है ये उसका आंक है जब भी कोई व्यक्ति सुख या सम्रद्धी चाहता है अपनी लाइफ में तो लक्ष्मी नरायन की पूजा करता है तो यदि आप लाइफ में सफलता हासिल करना चाहते हैं तो भी ये नमबर दोस्तों आपको हमेशा अपनी लेफ्ट हैंड साइड की बॉड़ी पर लिख करके रखना चाहिए ग्रेन रंग की पेंसे नाभी के बाजू में आप लेफ्ट साइड इस अंको को यदि हल्दी से लिखते हैं और रोज लिखते हैं आपका भागे चमकेगा हल्दी, केसर आप इन दो चीजों को ले ले और यदि केसर आपके घर में नहीं है तो आप हल्दी ले ले, कुमकुम ले ले, थोड़े से चावल पीस करके ले ले हल्दी, चावल और कुमकुम तीनों चीज़ को आप अच्छे से मिक्स कर लें और इस नमबर को आप अपनी चोखट पर उपर के तरफ लिख दें या आप अपने दर्वाजे पर लिखतें दोस्तों आपके घर में हमेशा सुख और सम्रिधी का वास होगा जो पढ़ाई लिखाई वाले बंचे हैं वे भी हल्दी से इस नमबर को यदि अपनी बुप के ऊपर लिखते हैं तो आपका पढ़ाई में मन लगने लग जाएगा घर के अंदर यदि आप इस नमबर को उत्तर दिशा की तरफ लिखते हैं तो आपके घर में भौतिक विकास जबरजस्त होता है मतलब धन का जबरजस्त आविरभाव होता है इस नमबर को यदि आप अपने घर की पुर्विदी सामें लिखते हैं तो आपका आध्यात्मिक उन्नति आप भी होती है यदि आप किसी व्यक्ति को पसंद करते हैं तो इस नमबर को जैसे कोई लेडी से अगर किसी जेंड्स को पसंद करती है तो 786 पहले लिख दे उसके बाद में अपना नाम लिखे अपनी माता के नाम के साथ प्लस करके सामने वाले व्यक्ति का नाम लिखे उसकी माता के साथ उपर इस नंबर को लिख दे और उस रोटी को गाय को खिला दे या सामने वाला व्यक्ति यदि हाजी रहे तो उसको खिलाना सुगू करे आप देखेंगे दोस्तों सामने वाला व्यक्ति बहुत जल्दी आपकी तरफ आकर्शित होने लग जाएगा आपको ये नंबर प्याज के रस से लिखना होगा यदि पुरुष किसी महिला को पसंद करता है तो इस नंबर को जैसे मैंने बताया इसी टाइप से लिखे लेकिन पान के रस से लिखे और इसी तरह से पहले अपना नाम लिखे माता के नाम के साथ प्लस करे फिर सामने जो भी महिला है उसका नाम लिखे उसकी माता के नाम के साथ उस रोटी को फोल्ड करे या तो खुद खाए या गाए को खिलाए गाए को खिलाने से ज़्यादा दोस्तों यदि आप खुद खाएंगे तो दोनों के वीच का अप्रेम ज़्यादा पड़ेगा गाय को खिला देंगे सामने वाला व्यक्ति आपकी तरफ आकर्शित हो करके आने लगेगा इस नंबर को आप कोई भी विश करते हैं आप कोई इच्छा करते हैं कि मेरा मेरा ये काम हो तो आप एक वाइट रंका कागज ले ले उस कागज के ऊपर अपने इच्छा लिखे बराबर और उस इच्छा के ऊपर इस नंबर को लिखते हैं और दोनों के ऊपर एक गोल सरकल कर और उसके बाद में उसको फोल्ड करके अपनी जिब में रखें दिन में जब भी आपको समय मिलता है आप इस नंबर को बोले पहले अपनी इच्छा बोले उसके बाद इस नंबर को बोले इस नंबर में इतना बल है दोस्तों कि आपके तमाम इच्छाएं छण में पूरी कर सक स्थाहें इस नंबर को इस नंबर से दोस्तों जब पर जस्थ फाइदा इस ही नंबर से नहीं किसे नंब 검 social कर अपने बता हीनगे जिससे लोग को घर बैठे पैसे मिले हैं घर बैठे नोकरी मिली है है किसे तो हर नंबर की अपनी शक्ती है जो भी अमारे सब्स्राइबरें बार-बार पूछ रहे हैं यह उनके लिए बहुत अच्छा नियुज़े कि नमबर यदि आपको दिखाई दे रहा है कुछ न कुछ अच्छा होगा आपके लंबे समय से कोई इच्छा पूरी नहीं हो रही है तो वह इच्छा पूरी होने के जए सिप्ष्ण।